Hello friends, welcome to my YouTube channel Ritika's creative arts. आज मैं आपको Krishna bansuri की acrylicpainting बनाना सिखाने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने पूरी drawing हाथ से किस तरह से ड्रॉ करनी है वह भी इस वीडियो में बताया है। पह-, इससे पहले अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है और आप और भी वीडियोस इसी तरह के देखने चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर मेरे चैनल के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं।
यहाँ हमें Krishna bansuri की पेंटिंग हल्के हाथों से ड्रॉ करनी है।
जैसे मैंने ड्रॉ करना बताया है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो एक एक चीज़ मैंने आपको यहाँ बताई है।
देखिए।
हाथों की जो मुद्राएँ हैं वो हमें अपने हाथ को देखते हुए ही ड्रॉ करना ज़्यादा आसान रहता है। ड्रॉ करने के बाद हमें उसे फाइनल जो drawing है वो मार्कर पेन से करनी है। Black marker पेन लेना है, वो कोई भी मार्कर पेन हो सकता है, बट परमानेंट मार्कर होना चाहिए। अच्छे से ड्रॉ कर लेना है। फिनिश्ड लाइन हो, कुछ भी हमारा जो अनफिनिश्ड वर्क है वो हमें पेन से नहीं करना है, सफाई से ड्रॉ करना है आउटलाइंस को। सारी drawing हमें जो जो हमें हाईलाइट देनी है आउटलाइंस, वही हमें पेन से मार्किंग करनी है। Black कलर लेंगे, एक्रेलिक ही कलर ले रही हूँ मैं। यहाँ मैंने फेविक्रिल कंपनी के acrylic कलर यूज़ किए हैं। Black कलर से मैंने बैकग्राउंड फिल किया है। आप brush बैकग्राउंड फिल करने के लिए कोई भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने दो नंबर का brush लिया है। राउंड brush, फ्लैट brush, आपको जो सही लगता है आप यूज़ कर सकते हैं। अब मैंने teal blue कलर लिया है और दोनों हैंड्स में अच्छे से फिल कर रही हूँ। कलर फिल करने का मेरा तरीका है, मैं brush को tip से ही कलर फिल करती हूँ। तो वही मैं आपको बताऊँगी कि brush की जो tip होती है उसी से कलर को अच्छे से फिल करें। जैसे हम स्केच पेन्स चलाते हैं तो उसमें जो tip होती है उसी से हम कलर फिल करते हैं। सेम प्रोसेस, प्रोसेस में हम brush से भी कलर फिल करेंगे। इससे पैचेस बिल्कुल नहीं आते हैं और कलर बहुत अच्छे से फिल हो जाता है। Light green कलर लेंगे हम। तो ये जो हमने पंख बनाया है मोर पंख, उसमें जब हमने Cerulean blue लिया है, साथ में teal blue. तो cerulean blue जब कलर सूखा नहीं था तभी मैंने उसमें थोड़ा सा teal blue का टच दिया था और उसके बाद मैंने Light green कलर से उसका बॉर्डर किया। अब मैं येलो और Orange को मिक्स कर रही हूँ और ग्रीन के बाहर वाली जो लाइन है उसे फिल कर रही हूँ। आधे में फिल करूँगी और उसके बाद उसमें आधे में मैं येलो कलर, Chrome yellow है, उसको फिल कर दूँगी। गीला कलर रहेगा तो शेड मिक्सिंग में आसानी रहेगी। थोड़ा सा Orange शेड लेते हुए मिक्सिंग मैंने कर दी। अब मैं उसके बाहर का जो आउटर लाइन है उसे येलो कलर से फिल कर रही हूँ। इसके बाद मैंने Orange लिया है। कलर्स एक्रेलिक ही हैं। आप same colours, same colour shades आप watercolour में भी यूज़ कर सकते हैं। कलर करने का प्रोसेस भी सेम ही होगा। रेड कलर लिया मैंने। अब मैंने Neon green कलर शेड लिया है। Neon green कलर शेड्स को थोड़े थिक होंगे नियॉन शेड्स, तो अगर आप चाहें तो उसमें थोड़ा सा पानी मिला के उसे पतला कर सकते हैं। और रेड के बाहर वाली साइड में हमें नियॉन शेड देना है। अब थोड़ा सा मैंने जो लाइंस थी उनको फाइन करने के लिए कलर्स को एक कोट और दिया है। और जो मैंने ग्रीन फिल किया था नियॉन, Neon green पर ही हम Neon yellow की एक छोटी सी लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद Dark green कलर लेंगे और Light green जो हमने Neon green है उसके ऊपर एक बॉर्डर लाइन बनाएंगे, थोड़ी सी थिक बनाएंगे उसे। अच्छे से फिल करना है। अब हम teal blue और cerulean blue कलर को मिक्स करेंगे, थोड़ा लाइट शेड बनाएंगे। पानी थोड़ा सा पतला करने के लिए उसमें मिलाएंगे और कलर शेड को थोड़ा पतला पतला ही brush से आउटलाइंस देंगे। पहले हल्का कलर लगाएंगे, फिर brush को पोंछ के ड्राई करके उसे मिक्सिंग करेंगे।
कलर लगाया हमने और फिर brush को पोंछ कर ड्राई कर लिया और उसे फिर मिक्स कर दिया teal blue में। तो ये हमारा मिक्सिंग प्रोसेस हो गया। पतला पतला कलर हमें लगाना है और कलर जब पानी हमने मिलाया है तो वो वैसे ही थिन है कलर। तो थिन कलर को जब हम लगाते हैं तो वो जल्दी सूखेगा नहीं और उसके बाद हम ड्राई brush करने के बाद उसको जब मिक्स करते हैं तो बहुत इजीली मिक्स हो जाता है। तो शेड हमारा आसानी से मिक्सअप हो जाएगा। इसी तरह से दूसरे हाथ में भी हम करेंगे। देखिए अच्छे से आउटर लाइंस दे रहे हैं, ये आउटलाइन दी हमने और brush को पोंछने के बाद फिर उसे स्प्रेड करके मिक्स कर दिया। अब हम Neon pink कलर लेंगे, उसमें थोड़ा सा White मिक्स करेंगे और कृष्ण जी की जो हथेलियां हैं उन्हें हम पिंक शेड देंगे। तो neon pink colour teal blue colour के साथ बहुत ही अच्छा लुक देता है। तो मेरा पर्पस यही था कि वो उस पर बड़ा अच्छा लुक देगा नियॉन के साथ, teal blue और Neon pink, इसीलिए मैंने उनका शेड यूज़ किया है। बाकी हम लोग अगर light blue shade, teal blue नहीं है, हम लाइट ब्लू कलर के अगर कृष्णा के हैंड्स बना रहे हैं तो हम अगर हम हमारे पास ये पिंक नहीं भी है तो हम नॉर्मल पिंक शेड यूज़ कर सकते हैं, उसमें कोई रूल नहीं है। अब हमने Chrome yellow colour jewellery, Krishna की बांसुरी और इनमें जो भी उनकी ज्वेलरी रिंग्स हैं उनमें फिल कर देंगे। ये हम cerulean blue और स्पंज का यूज़ करके बैकग्राउंड में स्काई की इफ़ेक्ट दे रहे हैं। स्पंज भी ड्राई होना चाहिए और हमारे जो कलर हैं उसमें भी पानी नहीं होना चाहिए। हमें डायरेक्ट कलर लेना है स्पंज में, थोड़ा सा टैप बाहर करना है ट्रे पर और उसके बाद हमें अपनी पेंटिंग पे अप्लाई करना है। गोल्डन कलर लेंगे, स्पार्कलिंग पर्ल गोल्ड कलर यहाँ यूज़ करा है मैंने। तो ये ज्वेलरी है या फ्लूट है, जहाँ जहाँ हमने Chrome yellow फिल किया था वहीं पर हम अब गोल्डन कलर का कोट कर रहे हैं। हमें कम से कम गोल्डन कलर के दो कोट करने हैं। Light green कलर में थोड़ा येलो मिक्स करके मैंने जो फेदर है, मोर का पंख है, उसे फिनिशिंग लाइंस दिए हैं।
थोड़ा येलो और Light green मिक्सिंग करके इस तरीके से लाइंस देनी है। इस तरीके से देखिए, दोनों फेदर में हमें इसी तरह से देना है। थोड़ा सा लाइट लाइट शेड देना है अब, हल्का सा Neon green और Neon yellow कलर का शेड उसी तरीके से फेदर में लाइनिंग से स्ट्रोक्स दे दे के हमें फेदर बनाना है। Light green से neon green and light green mix करके Neon yellow की लाइनिंग इसी तरीके से। अब हम ब्लू लेंगे, ब्लू कलर में हल्का सा ब्लैक मिक्स करेंगे। थोड़ा सा डार्कर शेड हो गया, हम लाइन बना के देखेंगे, हमारी लाइनिंग का पॉइंट सही आना चाहिए। अगर हम लाइन brush से नहीं कर सकते तो हमें मार्कर पेन यूज़ कर लेना चाहिए। ब्लू मार्कर यूज़ होगा यहाँ पे अगर हम मार्कर से कर रहे हैं तो, और अदरवाइज़ हम brush से अगर आउटलाइनिंग कर सकते हैं तो brush से हमें इस तरीके से आउटलाइनिंग करनी है। Black कलर आउटलाइनिंग में नहीं यूज़ करना है, ब्लू कलर यूज़ करना है। तो ब्लू में मैंने हल्का सा ब्लैक मिक्स किया है, थोड़ा डार्कर शेड हो गया, उसके बाद मैंने उसे आउटलाइन के लिए यूज़ किया है। अब मैं ब्राउन कलर बना रही हूँ, रेड, Orange और Black, तीनों कलर मिक्स करके मैंने बांसुरी में डिज़ाइनिंग और आउटलाइनिंग वर्क किया है। इस तरह से जो बांसुरी के अंदर जो छेद होते हैं उनमें थोड़ा कलर फिल करना है ब्राउन। आपके पास ब्राउन रेडीमेड है अगर तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, बर्न्ट सिएना। ओके, और ये हमने डिज़ाइन एक मोर की दी थी बांसुरी में, उसको हम हाईलाइट करेंगे आउटलाइनिंग से।
इसी तरह से brush से, ट्रिपल ज़ीरो brush है ये, तो ट्रिपल ज़ीरो brush से आउटलाइनिंग देंगे। brush किसी भी कंपनी का हो सकता है, आपको उसका पॉइंट देखना है। इस तरह से फ्लावर और जो भी आपको डिज़ाइन देनी है अंगूठियों में, रिंग्स में, फ्लूट में, सभी में डिज़ाइन देंगे, आउटलाइंस देंगे, जिससे उनकी फिनिशिंग टचेस हाईलाइट हो जाएं। इसमें मैंने उसी ब्राउन कलर शेड को लिया है और हल्की हल्की लाइंस दी हैं brush से, ट्रिपल ज़ीरो brush से। बीच के सेंटर पार्ट में हमें आउटलाइनिंग नहीं देनी है, जो हमारे फेदर में लाइन स्ट्रोक्स हैं बस उन्हीं में हल्की हल्की लाइंस दी हैं। देखिए इस तरीके से। ओके, अब जो हमें नग या सितारे होते हैं, कुंदन होते हैं, उनके जो कलर स्कीम है रेड और Light green, तो मैंने क्रिम्जन रेड लिया है और Light green शेड लिया है फैब्रिक कलर का, उससे ज्वेलरी में कुंदन का कलर फिल किया है। यहाँ आप रियल स्टोन्स या कुंदन भी चिपका सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं फैब्रिक ग्लू से, वो भी बड़े अच्छे ही लगेंगे। यहाँ मैं White gel pen लिया है मैंने और उससे White मोतियों की डॉट्स बनाए हैं। आप brush से फैब्रिक कलर यूज़ करके भी इस काम को कर सकते हैं, बट मुझे इससे थोड़ा स्पीडी वर्क करना था, थोड़ा जल्दी बनाना है, तो मैंने यहाँ White gel pen use किया है, जिससे कि जो अगर इस वर्क में जिनसे नहीं हो पाता है वो भी इजीली कर पाएँ। आउटलाइन जहाँ हमें बॉर्डर लाइंस हैं वो मार्कर पेन से देनी है। पेंटिंग हमारी ऑलमोस्ट रेडी है। होप आप लोगों को पसंद आई होगी। Thank you for watching.
Please do like, share and subscribe.